हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ विजया और आप देख रहे हो Vijaya's creative garden. फ्रेंड्स, हमने अपने टेरेस गार्डन के लिए गमला रखने के लिए कुछ एक स्टैंड बनवाया है। वैसे तो कई स्टैंड बनवाए थे, लेकिन वो टेरेस गार्डन तक ही नहीं आ पाए हैं। आज जो है हम आपको उसकी कीमत भी शेयर करेंगे, उसकी डिज़ाइन के बारे में भी थोड़ा बताएँगे कि किस तरीके से उसको मैंने कस्टमाइज़ करवाया है। फ्रेंड्स, इससे पहले भी मैंने दो तीन स्टैंड्स बनवाए हैं, लेकिन वो इस दरवाजे के चक्कर में ये ऊपर तक ही नहीं आ पाए, क्योंकि ये जो दरवाज़ा था ये कुल ढाई फीट का है और ये जो दीवार है ये सभी स्टैंड्स को ऊपर आने में आड़े आ रही थी, फंस जा रहे थे सारे स्टैंड्स, तो उनको मुझे ग्राउंड फ्लोर गार्डन में ही एडजस्ट करना पड़ा। पहली बार मैंने जो था सभी चीज़ों को ध्यान रख कर के, size वगैरह देख कर के मैंने जो था अपने आप ही उसका सब कुछ डिज़ाइन करा, कितनी लंबाई चौड़ाई चाहिए, और फिर उसको बनवाया। वैसे तो बनवाना बड़ा मुश्किल हो रहा था क्योंकि कोई इलाहाबाद में बनाने को तैयार नहीं था, सब रेडीमेड ही लेना चाहते थे। फिर एक बड़ी मुश्किल से मुझे इलाहाबाद में जो कटरा मनमोहन पार्क है वहाँ पर मुझे एक मिल गए, तो उससे उनसे मैंने बनवाया इसको। इसको बनवाने के लिए मुझे कई बातों का ध्यान रखना था। एक तो ये भी देखना था कि ज़्यादा पैसा ना लगे, महंगा ना बने, दूसरा वज़न भी बहुत ना हो, तीसरा जो सामने दीवार है उससे ऊंचा ना जाए, क्योंकि गमले रखने पर और ऊंचा होगा और आंधी वगैरह आने पर जो गमले हैं वो गिर के पीछे की साइड जा सकते हैं। तो इन सभी बातों का मुझे ध्यान रखना था। तो ये था कि वैसे तो रेडीमेड ख़रीद लो, लेकिन रेडीमेड हमारे ऊपर चढ़ नहीं पाते हैं, थर्ड फ्लोर गार्डन में ये टेरेस गार्डन है इसलिए, तो इस इसलिए मैंने इसको खुद ही बनवाया। फ्रेंड्स, इसको जो था सबसे पहले मैंने पाँच इंच की जगह छोड़ी नीचे ताकि झाड़ू वगैरह लग सके, सफाई हो जाए। और ये जो उसकी सीट है जहाँ गमला रखते हैं, ये ये जो है ये आठ इंच का रखा है, क्योंकि चाहे गमला रखो चाहे ग्रो बैग रखो ये आठ इंच में आ जाएगा। और ये जो ऊंचाई रखी है ये मैंने रखी है दस इंच की। पहले जो थी मैंने इसको बढ़ा कर रखा था, लेकिन फिर ये था कि प्रॉब्लम आ रही थी, ये सामने वाली दीवार है इससे ये ऊंचे जा रहे थे। ये हमने पतली जो सरिया आती है ना इससे बनवाया है, पतली जो पट्टियाँ आती हैं उससे भी बनवा सकते थे, लेकिन वो थोड़ा महंगा पड़ रहा था हमको, तो मैंने इस सरियाओं से बनवाया। ये पीछे की तरफ टेक लगवा दिया है ताकि गमला जो है गिरे ना, उससे अड़ा अड़ा रहे, रुका रहे उससे। ये जो था बीच बीच में ऐसे सरियाएँ डलवा दी हैं ताकि जो थोड़ा मजबूती रहे, ऐसा ना हो झोल पा जाए वजन पा करके बीच में दबने सा लगे, तो करा। इसकी मैंने पहली बार टोटली सारी डिज़ाइनिंग अपने आप ही करी है। हाँ, मेरे हस्बैंड जो है इंजीनियर हैं, तो उन्होंने फाइनलाइज चीज़ों को करा था खुद ही ध्यान रख करके। ये बीच में लगा दिया है ताकि जो है खिसकाने वगैरह में आराम रहे। फ्रेंड्स, इसमें जो है हम अपने कम से कम पंद्रह गमले, फिफ्टीन गमले तो आराम से रख लेंगे, ग्रो बैग्स भी रख सकते हैं और हैंगिंग बास्केट भी लटका लेंगे इसमें। तो ये मुझे टोटल सेवनटीन हंड्रेड का मिल, का मिला है। और जो है इसकी लंबाई जो है पूरे इसकी ये जो है फिफ्टीन इंचेस है।
और यहाँ पर जो है इसको मैं कलर कर रही हूँ इसी से। ये जो खिड़की दरवाज़ों में पेंट करा जाता है वही कोई भी कलर कर सकते हैं। तो मैं जल्दी जल्दी कर रही हूँ। कलर करने के लिए तारपीन का तेल ज़रूर रखिएगा, क्योंकि कलर अगर हाथों में कपड़ों में लग जाए तो ये इससे तारपीन के तेल से छुड़वा सकते हैं आसानी से। तो हमने जो है कलर वगैरह कर लिया है। बारिश बहुत तेज़ हो रही है इसलिए उस समय हम वीडियो नहीं बना पाए थे क्योंकि मेरा काम जल्दी जल्दी का था। फ्रेंड्स, और कोई इन्फॉर्मेशन लेनी हो तो लीजिएगा हमसे, आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। फिर मिलते हैं आपसे एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।